कि यहां पर हिंदू भी आते हैं मिसल्मान भी आते हैं रेस्ट कर लेते कोई यहां पर आप तुम अगरा यूज कर लेते कुछ खाना खा लेते बैठ कर काफी हाटा बड़ा है इसका गायर नुजमा आप सबका स्वागत है मैं हनिव शेक हम एक तारीखी मस्जिद में आये हैं यह एहंदाबाद की सुन्नी मस्जिद है जो तीन दर्वाजे के अंदर है और यहां का नसरा मैं आपको लिखाता हूँ बहुत बहतरिन मस्जिद है और क्या बता हम आपको कि यह मस्जिद देखकर कि एदगा भी कम पड़ गया ऐसा लगता है यहां की खासियत एक है कि यहां पर हिंदु मुसल्मान सब लोग इस मस्जिद में आते हैं और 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 ते भी आती है मस्जिद अब हम अंदर चलते हैं और यहां का नजारा देख लिए कितने सारे बीम लगे वे यहां पर यह मस्जिद है काफी बड़ी है और माना जाता है कि इसी के बाजु में बिल्कुल मंदिर के लिए भी जगा दिया गया है करते हैं यहां के जो बाशा थैं अहमर शाद बाशा उन्होंने यह सब monitore लोगों के लिए बहुत अच्छा इंतिजान किया था। और बहुत से लोग यहां पर आते हैं कई हिंदू लोग कि बेHTर आराम करते हैं लेकिन कोई रोक डोक नहीं कि हिंदू क्यों आया ऐसा बिलकुल नहीं है यहां पर यहां पर देखा गया है और यहां पर देख सकते हैं आप लोग चारो खलीफा के नाम दिखे वे और दरुशरीफ भी लिखावा है यहां पर और यह चारो खलीफा के यहां पर नाम दिखावा है यह आप लोग देख सकत और इस मस्जिद के खुम्सूरती देखिए और इसका हाता इतना बड़ा है कि इसका ग्राउन इतना बड़ा है कि कोई भी चौक जाता है यहां आने के बाद में इसकी आँखे खोली की खोली रह जाती है कि माझे कृच्च्च्च्षव के ट्रूस पता है कि ठाग्सरा आने कि म्हाटब देखिए और प कि गुम्सूब लाइस के वालाई रह जा है कि वाला इartLike खोली खग्सके यहां ऑ्सका हुटर क क्रमादे ग sniff कर दो एक राखना हो जाखना हुआए सहिए कि अजयर के प्लते हैं चार्चे लेकर बाहिई खूड़ को रेकर हैं एकार हुआ है, एकार थे उड़ुखुुँुद नचार आए चारा थुव का बाले से जड़ देकर रिएकर हैं. झाल झाल